नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एक बार फिर से देश में मानसून ने दे दी है दस्तक, बहुत तेजी से आने वाली है बारिश। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी को लेकर आ रही है सबसे बड़ी खबर। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आईपीएल 2021 को लेकर आ रही है सबसे बड़ी खबर। साथ ही साथ ऐसी ही तमाम बड़ी खबरें हैं और Sushant Singh Rajput केस में तो सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है, इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ ही हमारी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बात करते हैं सीधे पहली बड़ी खबर से। देश के 80% इलाके तक पहुंचा मानसून, 48 घंटों के दौरान दिल्ली सहित उत्तर भारत के ज्यादातर राज्यों पर छा जाएगा बादल। जी हां, देश में मानसून की दस्तक के बाद से ही हर किसी को इंतजार होता है कि मानसून जल्द से जल्द उसके गांव शहर तक पहुंच जाए। और अच्छी बात यह है कि मौसम वैज्ञानिक ने साफ कर दिया है कि आने वाले दिनों में दोस्तों अब बहुत जल्द मानसून पूरे देश में भ्रमण करने वाला है। जी हां, आपको बता दें कि मौसम विभाग ने बताया है गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के बाद अगले 2-3 दिनों में मानसून दिल्ली, पंजाब और हरियाणा में भी पहुंच सकता है। तो अब दोस्तों बारिश का किसी को इंतजार करना नहीं पड़ेगा। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो फिल्म न्याय द जस्टिस का ट्रेलर देखकर नाराज हुए Sushant Singh Rajput के फैंस, आईएमडीबी पर रेटिंग देखकर निकाल दी है भड़ास। जी हां, आप सभी को पता होगा कि Sushant Singh Rajput के ऊपर जो फिल्म बनी है न्याय द जस्टिस, इसका ट्रेलर रिलीज कर दिया गया। और दोस्तों इस ट्रेलर को देखकर Sushant Singh Rajput के जो फैंस हैं वो बहुत ज़्यादा खफा हैं और उनका कहना है कि ये फिल्म बिल्कुल गलत है और ट्रेलर में जो कुछ भी दिखाया जा रहा है वो Sushant Singh Rajput के खिलाफ है और इस पर दोस्तों लोगों ने अपना गुस्सा भी निकाला है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो सूंघ कर मिनटों में होगी अब कोरोना वायरस संक्रमितों की पहचान, वैज्ञानिकों ने बनाया है खास अलार्म। जी हां, भीड़ भरी जगहों में कोविड नाइन्टीन संक्रमण का पता लगाने के लिए जल्द ही ऐसे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का उपयोग किया जाएगा जो कि शरीर की गंध को सूंघकर वायरस की उपस्थिति को लेकर सतर्क करेंगे। ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने इस उपकरण को विकसित करने का दावा किया है जिसका नाम कोविड अलार्म रखा गया है, जिससे आने वाले दिनों में कोरोना वायरस बहुत जल्द बहुत तेजी से पकड़ा जाएगा और कोरोना वायरस इससे खत्म करने में भी काफी मदद मिलेगी। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो प्रधानमंत्री मोदी ने जी सेवन समिट के दो सत्रों को किया संबोधित, जानेंगे कि क्या थी खास बातें। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन के दो सत्रों को संबोधित किया। उन्होंने क्लाइमेट चेंज और ओपन सोसाइटी सेशन में अपनी बातें रखी। विदेश मंत्रालय ने कहा कि जी सेवन के एक सत्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने लोकतंत्र, वैचारिक स्वतंत्रता और आजादी के लिए भारत की सभ्यतागत प्रतिबद्धता पर प्रकाश डाला है। तो साफ है कि प्रधानमंत्री मोदी ने दोस्तों एक बार फिर से बड़ी बातें कही हैं और ये हमारे देश के लिए गर्व की बात है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो गुजरात में जमीन मजबूत करने की तैयारी, कल अहमदाबाद जाएंगे सीएम अरविंद केजरीवाल। जी हां, दिल्ली की सियासत में कुछ ही सालों में अपना कद बढ़ाने वाली आम आदमी पार्टी अब गुजरात में भी अपनी उपस्थिति दर्ज करवाना चाहती है। कोशिश तो पहले भी हुई लेकिन वो सफलता हाथ नहीं लगी। अब फिर से गुजरात चुनाव करीब है और आम आदमी पार्टी अपनी किस्मत आजमाने को पूरी तरह से तैयार है। इसी कड़ी में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सोमवार को गुजरात दौरे पर भी निकल जाएंगे।
चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो फिर टीएमसी नेता के घर गए हैं राजीव बनर्जी, पार्टी छोड़ने वालों को बीजेपी ने मैसेज के साथ दी है खुली छूट। दोस्तों, मुकुल रॉय के तृणमूल कांग्रेस में लौटने के बाद पश्चिम बंगाल के पूर्व वन मंत्री राजीव बनर्जी ने भी ममता की छांव में लौटने को लेकर अटकलें तेज कर दी हैं। लगातार दूसरे दिन वह किसी टीएमसी नेता के घर पहुंचे हैं। तृणमूल कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आए कई नेता पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में भाजपा की हार के बाद फिर से तृणमूल कांग्रेस में जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो साफ है दोस्तों कि एक बार फिर से भाजपा का दामन छोड़कर लोग टीएमसी की तरफ बहुत तेजी से विस्तार कर रहे हैं। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो नहीं रहा दुनिया के सबसे बड़े परिवार का मुखिया, पीछे छोड़ गया अड़तीस पत्नियां और नवासी बच्चे। जी हां, मिजोरम की राजधानी आइजोल के पास बख्त गांव में रहने वाले दुनिया के सबसे बड़े परिवार के मुखिया जियोन चाना का आज निधन हो गया। छिहत्तर वर्षीय जियोन चाना के निधन की जानकारी मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरामथंगा ने ट्वीट करके दी है। तो दोस्तों देखिए किस तरह से इस दुनिया का सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाला और सबसे ज़्यादा पत्नी वाला, यानी कि कुल मिलाकर के दुनिया का सबसे बड़े परिवार का जो मुखिया था वो आज इस दुनिया को छोड़कर चला गया। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो कांग्रेस में फिर उठी बदलाव की मांग। कपिल सिब्बल ने माना कि देश में मजबूत राजनीतिक विकल्प की जगह खाली है। दोस्तों कांग्रेस पार्टी का विवाद कम होता नजर नहीं आ रहा है। पिछले साल कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को पार्टी में व्यापक बदलाव के लिए पत्र लिखने वाले जी ट्वेंटी थ्री नेताओं में शामिल रहे कपिल सिब्बल ने एक बार फिर से बदलाव की मांग की है। साथ ही उन्होंने एक इंटरव्यू में इस बात को माना है कि देश में मजबूत राजनीतिक विकल्प की जगह खाली है। तो यहाँ पर साफ देखने को मिल रहा है कि कांग्रेस को मुंह की खानी पड़ रही है और कांग्रेस के नेता ये मान रहे हैं कि कांग्रेस में पूरी तरह से दमखम नहीं है। चलिए अब हम बात करते हैं सीधे एक और बड़ी खबर की, तो आईपीएल की लंबी विंडो के लिए आईसीसी के सामने झुका बीसीसीआई, अगले साल लीग में आठ की जगह दस टीमें उतारने की मानी बात। जी हां, आईसीसी के द्वारा आयोजित हर साल एक इवेंट को बीसीसीआई ने मंजूरी दे दी है। दरअसल बोर्ड का यह फैसला दो साल पहले दिए गए बयान के बिल्कुल उलट है। बता दें कि बीसीसीआई ने टी ट्वेंटी लीग आईपीएल के लिए लंबी विंडो पाने के लिए आईसीसी की बात मान ली। इसका मतलब ये है कि अब आप सभी को आईपीएल में आठ टीमों की जगह दस टीमें देखने को मिलेंगी और इससे दोस्तों आईपीएल और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो पेट्रोल डीजल की बढ़ी कीमतों पर सियासी बवाल, पेट्रोलियम मंत्री का राहुल गांधी पर पलटवार, बोले महाराष्ट्र, राजस्थान और पंजाब की सरकार तुरंत घटा दे टैक्स। जी हां, देश में पेट्रोल और डीजल की बढ़ी कीमतों को लेकर सियासी बयानबाजी का सिलसिला तेज हो गया है। देश के कई शहरों में पेट्रोल सौ रुपये प्रति लीटर के पार चला गया है। लगातार बढ़ रहे पेट्रोल और डीजल के दामों को लेकर कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों के प्रमुख नेता मोदी सरकार पर हमलावर हैं। इसी बीच पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने रविवार को पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ने के कारण इनका जिक्र करते हुए कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी पर पलटवार किया है और इनका कहना है कि जहां जहां पर भी कांग्रेस की सरकार है वहां पर तो कम से कम पेट्रोल डीजल के प्राइस कम होने चाहिए, क्योंकि वहां पर तो कांग्रेस की सरकार है और कांग्रेस इसको लेकर खूब राजनीति भी कर रही है। तो साफ है कि कांग्रेस को मुंहतोड़ जवाब मिला है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो दिशा पटानी को अलग अंदाज में टाइगर ने किया बर्थडे विश, सोशल मीडिया पर वीडियो ने मचा दिया है तहलका। जी हां, अपनी क्यूटनेस और बोल्डनेस के अलावा अपनी एक्टिंग से बॉलीवुड में कम समय में ऊंचा मुकाम पाने वाली यंग एक्ट्रेस दिशा पटानी ने तेरह जून को अपना जन्मदिन उनतीसवां जन्मदिन सेलिब्रेट किया।
ऐसे में दोस्तों टाइगर श्रॉफ ने एक वीडियो शेयर किया जो कि जिसमें देखने को मिल रहा है कि टाइगर श्रॉफ और दिशा पटानी भी शामिल हैं और ये दोनों ही साथ में काफ़ी खुश मजे मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं और ये सरप्राइज काफ़ी सारे लोगों को बहुत ही अच्छा भी लगा। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो भारत में पहली बार 18 जून से मेडिकल ड्रोन डिलीवरी का ट्रायल होगा शुरू। जी हाँ, भारत का पहला आधिकारिक beyond visual line of sight medical drone delivery experiment इस हफ्ते बेंगलुरु से 80 किलोमीटर दूर गौरीबिदनूर में शुरू होगा। थ्रोटल एरोस्पेस सिस्टम की अगुवाई वाले कंसोर्टियम ने इसके लिए डीजीसीए से अनुमति हासिल कर ली है। ड्रोन डिलीवरी के एक्सपेरिमेंट के लिए सिस्टम को अनुमति तो मार्च 2020 के समय ही मिल गई थी, लेकिन महामारी के चलते कुछ और मंजूरी हासिल करने में काफ़ी समय लग गया। तो आने वाले दिनों में दोस्तों अब आप सभी देखेंगे कि पूरे देश में, हमारे देश में जहां पर भी कोरोना वायरस से या फिर किसी भी तरह से कोई भी व्यक्ति ग्रसित होगा तो वहां पर ड्रोन के द्वारा भी दवाइयां पहुंचाई जा सकेंगी। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो दिग्विजय सिंह के बयान से कांग्रेस भी खफा, छोटे भाई ने कहा अनुच्छेद 370 फिर से लगाना संभव नहीं है। जी हां, कांग्रेस की सरकार बनने पर जम्मू कश्मीर अनुच्छेद 370 को बहाल करने पर विचार करने के राज्यसभा सदस्य दिग्विजय सिंह के बयान से कांग्रेसी भी खफा हैं। मध्य प्रदेश में कांग्रेस के नेताओं ने इस पर जवाब देने से बचने की रणनीति अपनाई है। मीडिया की ओर से सवाल पूछे जाने पर वो इस बयान को दिग्विजय सिंह का व्यक्तिगत बयान कहकर दूरी बना रहे हैं। इस मामले में पार्टी नेताओं ने भाजपा नेताओं के आरोपों का उन आक्रामक तेवरों के साथ प्रतिकार नहीं किया है जैसा वो अक्सर करते हैं। तो साफ है कि दिग्विजय सिंह ने जो अपना बयान दिया था कि अगर कांग्रेस की सरकार बनती है, यानी कि लोकसभा का चुनाव कांग्रेस जीतती है, तो वो धारा 370 कश्मीर में एक बार फिर से बहाल कर देंगे। इस पर दोस्तों कांग्रेस ने पूरी तरह से मुंह फेर लिया है और उनका कहना है कि ये दिग्विजय सिंह ने जो कुछ भी कहा है ये सिर्फ और सिर्फ दिग्विजय सिंह का ही बयान है। तो ये थी आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।